Welcome to INEXT exam. आज है 15 मार्च 2023 और 15 मार्च 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 14 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ध्यान रखना, अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस को पाई दिवस भी कहते हैं। आपने पढ़ा होगा कि पाई की वैल्यू होती है 22/7, यानी कि 3.14, 14 यानी कि 14 और 3 मतलब तीसरा मंथ। 14 मार्च को पाई दिवस या अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। और एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट, 14 मार्च को ही अल्बर्ट आइंस्टाइन की जयंती भी होती है। अच्छा, 1 मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया गया। 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस मनाया गया। 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस और विश्व मोटापा दिवस मनाया गया। 6 मार्च को विश्व टेनिस दिवस मनाया गया। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस और नो स्मोकिंग डे मनाया गया। 9 मार्च को विश्व किडनी दिवस मनाया गया और 10 मार्च को सीआईएसएफ का चौवनवां स्थापना दिवस मनाया गया। तो मार्च में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में अधिकतम वन क्षेत्र विकसित हुआ है? तो अभी एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग आंध्र प्रदेश में सबसे अधिक वन क्षेत्र विकसित हुआ। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। 2021 में पूरे भारत में 2261 वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र विकसित हुआ है और अगर राज्यों में देखा जाए तो सबसे ज्यादा वन क्षेत्र आंध्र प्रदेश में विकसित हुआ। आंध्र प्रदेश में अकेले 8276 वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र विकसित हुआ है। तो सबसे ज्यादा वन क्षेत्र आंध्र प्रदेश में डेवलप हुआ और पूरे भारत में आप देखोगे तो 2261 वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र विकसित हुआ है। अब आंध्र प्रदेश टॉप पर है, तो ये है मैप में आंध्र प्रदेश।
आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? अमरावती। आंध्र प्रदेश ने अब अपनी नई कैपिटल विशाखापट्टनम को घोषित कर दिया है। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं जगन मोहन रेड्डी। अच्छा, भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के कड़प्पा जिले में तेरहवीं शताब्दी के मंदिर की खोज की गई। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने बेस केंद्रों पर पर्यटक थानों का उद्घाटन किया है। आंध्र प्रदेश ने अपनी नई राजधानी विशाखापट्टनम को घोषित किया। अग्निकुलम कॉस्मोस ने भारत का पहला निजी लॉन्च पैड श्रीहरिकोटा में स्थापित किया और इसरो ने पहले निजी रॉकेट का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण श्रीहरिकोटा से किया। अच्छा, आंध्र प्रदेश में कोलेरू लेक है, पुलिकट लेक है, पापीकोंडा नेशनल पार्क है और श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क है। और अभी आंध्र प्रदेश के नए गवर्नर कौन बने हैं? जस्टिस नजीर। कौन बने हैं? जस्टिस नजीर आंध्र प्रदेश के नए गवर्नर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तीसरे दिव्य कला मेले का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो अभी तीसरे दिव्य कला मेले का उद्घाटन भोपाल में हुआ। तो इस क्वेश्चन का बे ऑप्शन सही है। और भोपाल के गवर्नर मंगू भाई सी पटेल ने इसका उद्घाटन किया है। खाने पीने की चीजों सहित देश भर से सामान की प्रदर्शनी लगाई गई है भोपाल में। ये तीसरे दिव्य कला मेले का उद्घाटन हुआ है। अच्छा, भोपाल सुन के कुछ याद आता है? मैं आपको हमेशा बताता हूं, भोपाल में है भोजताल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य का पूरा ब्रॉड गेज नेटवर्क भारतीय रेलवे द्वारा विद्युतीकृत किया गया है? तो अभी उत्तराखंड में जितना भी ब्रॉड गेज नेटवर्क था वो सारा इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट हो चुका है, सारा इलेक्ट्रीफाई हो चुका है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। और मध्य रेलवे में जितना भी ब्रॉड गेज नेटवर्क था वो सब अब विद्युतीकृत हो चुका है। अच्छा, ब्रॉड गेज क्या होता है? पहले क्या होता था, मीटर गेज चला करता था। मीटर गेज में पटरियों के बीच की दूरी एक मीटर हुआ करती थी। फिर आ गया ब्रॉड गेज, और अब ब्रॉड गेज में पटरियों के बीच की दूरी 1.6 मीटर होती है। तो मध्य रेलवे ने अपने सभी ब्रॉड गेज को विद्युतीकृत कर दिया है और उत्तराखंड इकलौता ऐसा राज्य बन गया है कि पूरे राज्य में जितना भी ब्रॉड गेज है सब अब विद्युतीकृत हो चुका है। अब उत्तराखंड, तो ये है मैप में उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून। ध्यान रखना, देहरादून विंटर कैपिटल है, गैरसैंण समर कैपिटल है। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी और उत्तराखंड के गवर्नर हैं गुरमीत सिंह। अभी उत्तराखंड को देश का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ यात्रा गलियारा मिलेगा। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने एकल महिलाओं के लिए स्वरोजगार योजना शुरू करने की घोषणा की है।
उत्तराखंड भारत का पहला सरकारी मदर मिल्क बैंक स्थापित करेगा। भारत उज्बेकिस्तान प्रशिक्षण अभ्यास डस्टलेक उत्तराखंड में हुआ। उत्तराखंड में नकल विरोधी कानून लागू हुआ है और एम्स ऋषिकेश ने ड्रोन के ज़रिए तपेदिक की दवाएँ पहुँचाने का ट्रायल पूरा किया है। अच्छा उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है। ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। सबसे पुराना है, इसीलिए इसका पूर्व नाम पूछा जाता है। इसका पूर्व नाम है हेली नेशनल पार्क। उत्तराखंड में राजाजी नेशनल पार्क भी है। उत्तराखंड में हरेला पर्व मनाया जाता है। फूलदेही त्योहार उत्तराखंड में मनाया जाता है और फूलों की घाटी भी उत्तराखंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने पनडुब्बी से दागी जाने वाली दो रणनीतिक क्रूज मिसाइलों का परीक्षण किया? तो अभी उत्तर कोरिया ने पनडुब्बी से दागी जाने वाली दो रणनीतिक क्रूज मिसाइलों का सफल प्रक्षेपण किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब उत्तर कोरिया, तो ये है मैप में उत्तर कोरिया। उत्तर कोरिया की कैपिटल क्या है? प्योंगयांग। उत्तर कोरिया की करेंसी क्या है? उत्तर कोरियन वॉन। और उत्तर कोरिया के तानाशाह का नाम क्या है? Kim Jong Un. अच्छा, उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? तो उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को थर्टी एट्थ पैरेलल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में साझा बौद्ध विरासत पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो अभी नई दिल्ली में साझा बौद्ध विरासत पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। संस्कृति मंत्रालय के द्वारा इसका आयोजन किया गया है। इसका उद्देश्य ट्रांस सांस्कृतिक लिंक को फिर से स्थापित करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जे ट्वेंटी फूल उत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो अभी नई दिल्ली में जे ट्वेंटी फूल उत्सव शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। जे ट्वेंटी में आए हुए कंट्रीज के मेंबर को भारत की विविधता को प्रदर्शित करने के लिए नई दिल्ली के कनॉट प्लेस में जे ट्वेंटी फूल उत्सव शुरू हुआ और इसका उद्घाटन किया केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हृदय अनुसंधान के लिए किस आईआईटी ने सत्य साई अस्पताल के साथ साझेदारी की है? तो हृदय अनुसंधान के लिए अभी आईआईटी गुवाहाटी ने सत्य साई अस्पताल के साथ साझेदारी की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी रिलायंस लाइफ साइंसेज को आईआईटी कानपुर से जीन थेरेपी टेक्नोलॉजी का लाइसेंस मिला है। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने आईआईटी रोपड़ में युवा उत्सव की शुरुआत की है। नेक्स्ट जनरेशन फ्यूल्स पर आईआईटी मद्रास ने डेनमार्क के साथ साझेदारी की। आईआईटी मद्रास इसरो के लिए स्पेस फ्लाइट प्रशिक्षण मॉड्यूल विकसित करेगा और आईआईटी मद्रास ने राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार भी जीता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे सी चेंजेस क्लाइमेट के भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया? तो अभी श्रेया घोड़ावत को सी चेंजेस क्लाइमेट के भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं जलवायु उद्यमी श्रेया घोड़ावत और इन्हीं को वैश्विक गैर लाभकारी संगठन सी चेंजेस क्लाइमेट के द्वारा भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे सिलिकॉन वैली बैंक के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया? तो सिलिकॉन वैली बैंक ये अभी डूब गया है। ये अमेरिका का सोलहवें नंबर का सबसे बड़ा बैंक था और अभी ये डूब गया। और अब सिलिकॉन वैली बैंक के सीईओ के रूप में टिम मायोपोलोस को नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं टिम मायोपोलोस और इन्हीं को अभी सिलिकॉन वैली बैंक के सीईओ के रूप में अपॉइंट किया गया। अच्छा, अभी एएमई इकाई की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी गीता राणा बनी है। एक्सिस म्यूचुअल फंड का एमडी एंड सीईओ बेग गोपकर को नियुक्त किया गया। प्रामेरिका लाइफ इंश्योरेंस ने पंकज गुप्ता को एमडी एंड सीईओ के रूप में अपॉइंट किया और एस एस दुबे ने नए लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार संभाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किस केंद्र शासित प्रदेश के लिए एक लाख अठारह हजार पाँच सौ करोड़ रुपए का बजट पेश किया? तो अभी केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर के लिए एक लाख अठारह हजार पाँच सौ करोड़ रुपए का बजट पेश किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब जम्मू कश्मीर के लिए पेश किया तो ये है मैप में जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। जम्मू कश्मीर में डोडा में सबसे ऊँचा राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया है। एशिया की अब तक की सबसे लंबी साइकिल रेस श्रीनगर में शुरू हुई। पर्यटन मंत्रालय ने जम्मू में पहली स्नो मैराथन का आयोजन किया है। बेस्ट एडवेंचर टूरिज्म डेस्टिनेशन का अवार्ड जम्मू कश्मीर को मिला है। भारत में जम्मू कश्मीर में पहली बार लिथियम के भंडार मिले हैं। अच्छा, जम्मू कश्मीर में डल झील है, बुलर झील है, दचीगाम नेशनल पार्क है और किश्तवाड़ नेशनल पार्क भी जम्मू कश्मीर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया की पहली महिला लोको पायलट का नाम क्या है जो अब वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन करती हैं? तो एशिया की पहली महिला लोको पायलट हैं सुरेखा यादव। ये अब वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन कर रही हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। सोलापुर से महाराष्ट्र के छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल तक इन्होंने वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन किया। ये भारत की ही नहीं, एशिया की पहली महिला लोको पायलट है।
अब एशिया की पहली महिला लोको पायलट हैं, तो ध्यान से इनकी इमेज देखिए। ये हैं सुरेखा यादव, ये एशिया की पहली महिला लोको पायलट हैं और अब ये वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन कर रही हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन माइंड में आना चाहिए, एशिया की पहली महिला लोको पायलट हैं तो कब बनी थी ये लोको पायलट? ये 1988 में पहली बार इंडियन रेलवे में ड्राइवर बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे फरवरी माह का ICC player of the month चुना गया? तो हैरी ब्रूक और एशले गार्डन, इन दोनों को फरवरी माह का ICC player of the month चुना गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, उपयुक्त दोनों। हैरी ब्रूक ये इंग्लैंड के हैं और एशले गार्डनर ये ऑस्ट्रेलिया के हैं। आप इमेज में देख लीजिए, ये हैं हैरी ब्रूक और एशले गार्डनर, इन दोनों को फरवरी माह का ICC player of the month चुना गया। अच्छा, आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, इसकी स्थापना कब हुई? 1909 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दुबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? ग्रेग बार्कले। कौन है? ग्रेग बार्कले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में I S I P R I की रिपोर्ट के अनुसार 2018 से 22 के बीच दुनिया का सबसे बड़ा आर्म्स इंपोर्टर कौन बना है? तो 2018 से 22 के बीच दुनिया का सबसे बड़ा आर्म्स इंपोर्टर अपना देश भारत बना है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब ये रिपोर्ट है S I P R I, तो इसकी फुल फॉर्म याद रखिए, Stockholm International Peace Research Institute. इसी की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2018 से 22 के बीच दुनिया का सबसे बड़ा आर्म्स इंपोर्टर भारत बना है। अच्छा, अभी भारत के द्वारा हिंद महासागर क्षेत्र में ट्रोपेक्स 2023 अभ्यास आयोजित किया गया। भारत ने दुनिया का पहला बांस बैरियर लगाया है। भारत ने इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस बनाने का प्रस्ताव दिया और आईएमएफ के अनुसार भारत में 2023 में वैश्विक विकास में 15% योगदान देने की क्षमता है और इंडिया दुनिया का सबसे बड़ा मिल्क प्रोड्यूसर कंट्री भी बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो फरहान अख्तर और एमसी मैरी कॉम, ये दोनों महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप के ब्रांड एम्बेसडर बने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, उपयुक्त दोनों। अच्छा, महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप की टाइटल स्पॉन्सरशिप किसे मिली है? महिंद्रा को। दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टाइटल स्पॉन्सरशिप महिंद्रा को मिली और ब्रांड एम्बेसडर बने हैं फरहान अख्तर और एमसी मैरी कॉम। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस देश ने इलीगल माइग्रेशन बिल पेश किया है? तो अभी यूके ने इलीगल माइग्रेशन बिल पेश किया, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन कहाँ खुलेगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है, उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.